रास्फिरा डीग सीरप इसे जनोफामदराप बनाया जाता है इसके अंतर जो मॉलिकुलाइड किया गया है वाद डाक्स्टोर मित्रोफन हाइडरोबरॉमाइड है और दूसरा सीपियम क्लोरोफिनर अवाइन गितना दिन लेना चाहिए तो इस वीडियो के माधियम से में पूरी जानकारी आपको हिंदी में सेर करने वालकों जो आप के लिए इंप्पॉर्टेंट वो सकती है तो अगर आप पूरी जानकारी हिंदी में रखना चाहते है तो वीडियो के आन्तक बने रहे हैं और अपडेटेटी रहना चाहता है मैडीसीन से जोड़ी जानकारी से तो अप चैनल को सब्सक्राइब कर ले है तो Respira D जो सिरफ है इसे जो के Dry Cup के लिए बनाया गया है यानि कि जब आपको सर्दी कासी जुखाम रहता है यानि नाग बैती है, नाग से पानी आहादा है नाग जाम रहती है और जैसे कि आपको आखो से पानी आता है या जैसे कि बार बार आपको छीक आ रही है, नाग बह रही है, तो अब इसे दिया जाता है, या जैसे कि आपको खासी आ रहे, खासी के साथ कुछ भी नहीं निकल ला है, तो इसे dry cup बोलते हैं, तो उससे में डॉक्टर आपको इसे recommend करते हैं, या जैसे कि ऐलर्जी वाली जो common side effect देखने को मिल सकता है, जिसमें आपको उल्टी आ सकता हि, जीम अचला सकता हि, नीच जादे आ सकती है, पेट में अपचन हो सकती है, और यहांज Lesson, छहां कि आप चकर जैसे आपको मैहसूस हो सकता है, यह से common side effect देखने को मिलता है, तो अगर आप इससे ले रहे हैं, जितना ख्याल रहे खाना खाने के बाद लें और जहां तक हो आप इसे जो कि टॉज जले ले और लगबग 5 जिन तक लें तो जिस तरह से डॉक्टर आपको आडवाइज करता है इसका डोजन डूरेशन का आप उसे जरूर फॉलो करें तो इसे जो कि आपको ड्राइक कप में यानि कि जब सरदिक आसी जुकाम रहता नागबती तभी लेना है तो अगर आप वीडियो चैनल पर पहली बार विजिट के हैं वीडियो आपको जरा सभी इन्पॉमेटिक लगे है तो आप एक लाइक कर दीजिएगा अपडेटेड रहना चाता है मेडिसीन से जुड़ी जानकारी से चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाते है चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे मुझे बहुत अच्छा लगता है ताकि मैं और भी आपको अपडेटेड रहूं नई-णई मेडि तो फिर मिलते हैं नाइक्स वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखें